वेल्केम बैग दोस्तो तो मैं धीरज सेंटरम एकेडमी की तरफ से आप सब का फिर से स्वागत करता हूँ दोस्तो आज हम बात करेंगे वेव के बारे में और आपको तो पदा ही है दोस्तो कि वेव एनरजी केरी करता है एक लोकेशन से दूसरे लोकेशन तक बट क्या आपने कभी ये जानने की कोशिश किया है कि एनरजी कितनी कैरी होती है वेव के द्वारा क्या हम इसका क्वांटिफिकेशन कर सकते हैं तो उसका जवाब बिलकुल हाँ है दोस्तो तो आज की वीडियो में दोस्तो हम जानेंगे कि कितनी एनरजी ट्रांस्मिट होती है एक ट्रांस्वर्स वेव में जो एक स्ट्रिंग में ट्रैवल कर रही होती है चलिए दोस्तो तो आगे वढ़ते हैं तो दोस्तों आप मेरे सामने क्या देख पा रहे हैं यहाँ पर एक transverse wave है मान लिजिए ये transverse wave एक string में move हो रही है एक location से दूसरे location में और अपने साथ energy carry कर रही है अब energy का मतलब क्या है दोस्तों energy इस respect में जब हम string के बात कर रहे हैं तो वो kinetic energy और potential energy का summation है दोस्तों तो अगर मैं पूरी wave को ना देख कर सिर्फ इस red dot की तरफ देखूं तो ये red dot आपको क्या करता हुआ नजर आ रहा है तो अगर आप सिर्फ red dot को देखेंगे तो आपको ये clear cut realization होगा कि ये एक oscillation कर रहा है उपर की तरफ और नीचे की तरफ तो इस red dot में कुछ energy है और अगर ये sinusoidal wave है तो ये oscillation एक simple harmonic motion बन जाता है दोस्तों और ये जो energy is red dot की है ये energy wave की वज़े से है तो इस तरह से ये पूरी string आप माल लीजे बहुत सारे ऐसे points के द्वारा बनी हुई है और हर एक point की अपनी एक kinetic energy और एक potential energy है तो अगर मैं किसी तरह सारे dots का kinetic energy और potential energy add कर दूँ तो मेरे पास total energy आजाएगी दोस्तों तो चलिए दोस्तों देखते हैं हम किस तरह से इस situation को handle करते हैं और quantify कर सकते हैं पूरी energy को अब मैं इस red dot को अगर ध्यान से देखूँ तो इस red dot को मैं मान लेता हूँ कि इस red dot का जो mass है वो delta m है और इस red dot का जो length है वो मैंने मान लिया dx तो इस red dot को क्योंकि यह sinusoidal wave है और यह SHM कर रहा है तो इस point का इस dm mass का जो velocity होगा माल लिजे vy है इस velocity की वज़े से उसकी kinetic energy दोस्तों हो जाएगी half mass of that red dot into velocity of red dot square right अब इसकी जो potential energy है दोस्तों यह थोड़ा सा आपको यहां पर visualize करना पड़ेगा इस potential energy को हम किस तरह से लिखते हैं माल लिजे आपके पास एक spring block system है जो oscillation कर रहा है तो potential energy क्या होगी spring की दोस्तों half k x square है कि नहीं और इस k को अगर मैं थोड़ा सा modify करने की कुशिश करूँ एक spring block system में omega को हम लिख सकते हैं root over k by m right so यहां से दोस्तों जो value of k आएगी वो आएगी omega square m के बराबर all right तो यहां पर दोस्तों अगर मैं इस mask को इस dm mask को एक oscillator की तरह treat करूँ जिसमें elasticity है तो उस oscillator का जो spring constant होगा मैं omega और m के towns में कुछ इस तरह से लिख सकता हूँ तो दोस्तों मेरी जो potential energy होगी वो half k x square तो होती ही है अगर मैं इस case के बारे में बात करूँ जहां मुझे k नहीं पता है बट omega और m अगर पता है तो मैं इसको modify करके half m omega square x square लिख सकता हूँ right अब दोस्तों यहां पर instead of x y लिखा हुआ है क्योंकि oscillation y direction में हो रहा है तो x और y को लेके आप confused मत होईएगा all right तो इसको इस discussion को थोड़ा सा हम लोग summarize कर देते हैं आगे बढ़ने से पहले तो दोस्तों यह हमने discuss किया kinetic energy half mass of that red dot जो की मैंने dm लेकर रखा हुआ है हाँ पर dm into velocity of particle square potential g half k into y square omega under root k by mass of that particle है तो k हो जाएगा omega square into mass of the particle तो potential g उस छोटे से element का हो जाएगा half dm omega square y square right अब हमको दोस्तों सिर्फ एक ही चीज़ करनी है हमको इस चीज़ को अगर हम integrate कर दें dk को तो हमारे पास total kinetic energy आ जाएगी और इस चीज़ को अगर हम integrate कर दें तो हमारे पास total potential energy आ जाएगी all right तो एक छोटी सी बात मैं यहां पर कहना चाहूंगा दोस्तों कि अगर आपने किसी तरह से energy निकाल ली एक particular full wavelength में माल लीजे आपने यहां से लेकर यहां तक यहां मैं अगर clear cut बोलू तो यहां से यहां तक माल लीजी यह एक wavelength है एक wavelength की length है तो इस wavelength में अगर मैं किसी तरह से यह सारे particle का kind energy और potential energy आड़ कर दूँ तो वही चीज बार-बार repeat होगी दोस्तों तो अगर मैं next wavelength की बात करूं तो exactly वही energy मेरी यहां पर भी होगी यहां पर तो इस तरह से दोस्तों मेरा यहां पर जो interest होगा कि मैं किसी तरह से एक wavelength के अंदर जो length है उसमें कितनी energy है वो निकाल लूँ क्योंकि अगर माल लिजे मेरे पास infinite length की wire है तब तो दोस्तों energy भी infinite हो जाएगी तो मैं अपनी length limited रखूंगा one wavelength के बराबर और total energy in that length which is equal to one wavelength यह निकालने की कोशिश करूंगा चलिए दोस्तों अब हम चीजे quantify करना चालू कर देते हैं एक typical wave की जो equation होती है वो क्या होती है दोस्तों a sin of kx minus omega t यही होती है और velocity of particle अगर मैं निकालने की कोशिश करूं तो partial derivative of y with respect to t होगा तो यहां पर आएगा minus of a omega cos of kx minus omega t और हमने निकाला क्या था? dk is equal to half dm into velocity of particle square राइट dm मेरा दोस्तों हो जाएगा mass parent length एक वायर की into dx into velocity of particle square जो की minus of a omega cos of kx minus omega t the whole square तो यहां पर dk is equal to half of mu dx a square omega square cos square kx minus omega t तो यहां पर दोस्तों मैं एक और बात कहना चाहूंगा यह जो counting energy हमने निकाली है यह counting energy एक point की है लेकिन अगर हम पूरे wavelength की counting energy निकालने की बात करें तब time का factor का relevance नहीं रहता है क्योंकि पूरी एक wavelength में पूरा spectrum of counting energy cover हो जाएगा तो मैं यहां पर conveniently t equal to zero put कर देता हूं क्योंकि मुझे पूरे एक wavelength की total counting energy निकालनी है तो मैं किसी भी time interval में पूरी एक wavelength की counting energy निकालूंगा तो वो same ही आएगी तो equal to half mu omega square a square putting t equal to zero cos square kx dx आ गया है अब इसको दोस्तों हमें integrate करना है एक wavelength में तो मैंने already जो चीज constant है उसको integral के बाहर लेके रखा है यहां पर zero to k लिख देता हूं और एक wavelength की study करनी है मुझे तो zero to lambda कर दिया मैंने so the kinetic energy आएगी मेरी half mu omega square a square इस चीज को मैं लिख सकता हूं cos square theta theta होता है दोस्तो one plus cos two theta two times kx divided by two okay so that integral we have to find out all right so one by four यहां पर दोस्तों काफी लोग गल्दी करते हैं cos theta को one plus sine two theta by two लिख देते हैं a square integral of dx zero to lambda plus zero to lambda cos two kx dx all right और इसको आप properly जब integrate करने जाएंगे दोस्तों integral of cos two x dx zero to lambda यह आप पाएंगे becomes zero क्यों क्योंकि दोस्तों lambda जो है two pi by k होता है तो limit substitute करते समय आप इसको use करिये आपको यह integral zero जो मिल जाएगा राइट सो आपके पास the value of kinetic energy जो आएगी वन बाई फोर म्यूं ओमेगा स्क्वाइर ए स्क्वाइर लेमडा आएगी और राइट दोस्तों तो इस तरह हमने kinetic energy निकाल ली है एक wavelength length में जो की एक string में है अब हम जानेंगे potential energy कैसा निकालेंगे और राइट शलिए दोस्तों सो potential energy is equal to half of m omega square y square यहां पर मैं इसको dm कर देता हूं क्योंकि हम एक small element की बात कर रहे हैं और यह मेरा du है all right so potential energy is equal to du is equal to half dm omega square y क्या है दोस्तों a sin omega t a sin kx minus omega t okay इसको square कर देना है दोस्तों all right so यह आजाएगा half omega square a square dm को मैं लिख सकता हूं mu into dx so mu into sin square kx minus omega t dx यह मेरा du है all right अब total potential energy के लिए मुझे इसको integrate करना पड़ेगा तो again मैं एक wavelength में integrate करूंगा क्योंकि after every wavelength everything repeats even potential energy kinetic energy everything repeats itself तो दोस्तों यहां पर potential energy मेरी आ जाएगी half omega square a square mu यहां पर sin square theta है दोस्तों sin square theta को हम लिख सकते हैं one minus cos of two theta so two times kx minus omega t divided by two इसका हमको integral करना है zero two lambda ओके तो यह यू नहीं है दोस्तों lambda है अब जैसे कि हमने पहले बात की थी मैं यहां पर t की value zero कर दूंगा और आप देखेंगे कि आपके पास आ जाएगा one by four omega square a square mu times lambda ओके क्योंकि integral of cos two times kx zero two wavelength आप integrate करेंगे तो उसका value zero आएगा याद रखिएगा दोस्तों lambda की value होती है two pi by k ओके यह जस्ट आप ट्राइ कर सकते हैं चक कर लिजाए इसको और यहां पर आपको एक और चीज़ दिख रही होगी दोस्तों कि potential energy और kinetic energy जो हमने निकाली है दोनों की value सेम है kinetic energy भी हमारी सेम आई थी 1 by 4 omega square a square mu times lambda जो की एक तरह से expected ही है दोस्तों क्योंकि यह दोनों kinetic energy and potential energy एक दूसरे के साथ interchange करते रहते हैं total energy for one wavelength so energy for one wavelength is equal to one by two mu omega square a square times lambda ओके अब यह दोस्तों energy है यह energy transmit हो रही है एक wave के द्वारा और power की अगर बात किये जाए power क्या होता है दोस्तों rate of rate of work done होता है और यहां पर in this scenario we can conveniently say that power is rate of transmission of energy rate of transmission of energy कि यह energy एक wavelength में है तो जो पावर दोस्तों आएगी वह energy for one complete wavelength divided by time period यह होगा दोस्तों half mu omega square a square lambda divided by time period अब दोस्तों lambda divided by time period क्या होगा सही पैचाना दोस्तों lambda divided by time period होता है velocity of the wave तो पावर हो जाएगी दोस्तों स्क्वाइर तो आई होप आपको आज कुछ सीखने को मिला होगा तो यह derivation है दोस्तों power is proportion to amplitude square का अगर आपको कोई भी confusion आपके पास अभी भी है तो आप मुझे reach out कर सकते हैं बस आपको comment section में लिख देना है अपना डाउट और मैं उसको पूरी तरह से क्लियर करने की कोशिश करूंगा थैंक यू फॉर जोइनिंग दिस इस धीरस रॉम सेंटर में केडमी साइनिंग आउट बाई बाई